नमस्कार मित्रों, मैं यश कुमार Result Setu में आपका स्वागत करता हूं। रेलवे के तरफ से इस समय एक नोटिफिकेशन आया है, Government of India, Ministry of Railway, Railway Recruitment Board, annual calendar for RRB recruitment, यानी कि यह वार्षिक कैलेंडर दिया गया है भर्ती के संबंध में, भर्ती के लिए। Issue of centralised employment notification, यह सेंट्रलाइज्ड एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन है। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं, यहाँ पर पीरियड दिया गया है और यहाँ पर कैटेगरी दिया गया है, यानी कि किस कैटेगरी में आपको जॉब मिलेगा और ये किस समय आएगा। हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर दिया हुआ है कि जनवरी से मार्च के बीच में एएलपी असिस्टेंट लोको पायलट, उसके बाद में अप्रैल से जून तक टेक्नीशियन के बारे में बताया गया है। उसके बाद यहाँ पर जुलाई से सितंबर के बीच में आपको एनटीपीसी जिसको कहते हैं नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी, जो ग्रेजुएट लेवल का होगा। फिर इसी में non technical popular category under graduate, यानी कि जो टेन प्लस टू होंगे, यानी कि इंटरमीडिएट जो पास हैं उनके लिए। फिर इसमें जूनियर इंजीनियर्स के लिए है और पैरामेडिकल कैटेगरीज के लिए भी है। उसके बाद में अक्टूबर से दिसंबर के बीच में लेवल वन यानी कि जो ग्रुप डी है उसके बारे में बताया गया है और मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरीज भी जो है ये अक्टूबर से दिसंबर के बीच में आएगा। आप यहाँ पर डेट भी देख सकते हैं कि 2 फरवरी 2024 का यह आया हुआ है। Chairpersons railway recruitment boards beware of tax brokers and job racketers, यानी कि ओ, मतलब कि कोई भी ब्रोकर जो होता है ना, बिचौलिया, दलाल वगैरह, ये सब आपको जॉब नहीं दिला सकता है, आप अपना ध्यान रखें। तो यहाँ पर इस चीज़ के बारे में हमको बताई गई है कि ये वार्षिक कैलेंडर है। देखिए ये कैलेंडर जो है ना, ये जो भी स्टूडेंट जो ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इसलिए ये सरकार ताकि ये प्रोटेस्ट जो है ना वो शांत हो जाए और ये एक ऐसा कुछ नहीं है, इतने दिनों में या छः साल से कोई कैलेंडर जारी नहीं कर रही थी और आज ये कैलेंडर जारी करने लगी। आ, हम ये देंगे वो देंगे, तुरंत चुनाव है और फिर तुरंत चुनाव के बाद अगर सरकार में आती है तब भी सरकार भर्ती नहीं कराएगी, और सरकार चुनाव ये जीतने के बाद भी अगर नहीं भी जीतती है तब भी इसका कोई मतलब नहीं। यानी कि इस समय का माहौल सिर्फ इसका एक ही मुद्दा है कि आपका जो माहौल है, आपकी मांग है, जो आपका आंदोलन है, आपका जो प्रोटेस्ट है, ये शांत हो जाए। बाकी चीज़ों को आप लोग समझ सकते हैं। इतने दिनों में कोई ध्यान इस चीज़ पर सरकार की तरफ से नहीं आ रही थी कि हाँ रेलवे को एक तरफ से आज ही हम देख रहे थे कि बहुत से बच्चे इस चीज़ का प्रमाण दे रहे थे कि रेलवे का प्राइवेट यानी कि निजीकरण किया जा रहा है और इधर रेलवे कह रहे कि हम वैकेंसी देंगे, कह रही है कि एक बार करे कि तीन लाख पद खाली है और बिल्कुल ऊँट के मुंह में जीरा के बराबर जो कहावत है उसके अनुसार वैकेंसी दे रही है। बच्चे छः साल से परेशान हैं। बाकी चीज़ों को आप भी समझ सकते हैं। तो ये ANNUAL CALANDER आया था तो सोचे कि हम आपको इसकी जानकारी दे दें। धन्यवाद।